जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाडो लाडलियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel commando academy में। दोस्तों आज का वीडियो ssc gd की नई भर्ती को लेकर है। अभी भी आपके मन में उसको लेकर संशय है, जबकि वैकेंसी आ चुकी है ssc gd के लिए। जब भी ssc gd की वैकेंसी आती है तो मेरा दिल तो गार्डन गार्डन हो जाता है, क्योंकि आप सभी को पता है हिंदुस्तान में सबसे बड़ा अगर ssc gd का कोई बैच चलता है तो वो हमारी एकेडमी में। ऑफलाइन बैच की बात कर रहा हूं मैं, और ऑनलाइन भी अगर आप देखोगे ssc gd में अभी पिछली भर्ती में हमारे यहाँ से 40 बच्चों ने फाइनल सिलेक्शन पाया है। ठीक है, तो ssc gd की जैसे ही भर्ती आती है सबको पता है हिंदुस्तान में कि ssc gd का सबसे शानदार बैच अगर कोई ऑफलाइन का है तो वो हमारा है। गारंटेड बैच चलाते हैं हम स्पेशली ssc gd के लिए। अब ये वैकेंसी की नोटिफिकेशन कब आएगी, इसका एज रिले, रिलेशन रहेगा या नहीं रहेगा, इसमें कितने पदों पर ये भर्ती होने वाली है, कब आप फॉर्म भर पाओगे, इसकी एजुकेशन क्या है, ये पूरी की पूरी जानकारी। साथ ही आपको बता दूं 4 तारीख से ssc gd के लिए अग्रिम बैच जो हमने लॉन्च किया था वो शुरू होने जा रहा है। कब से लाड लो? 4 तारीख से, 4/9 से। तो जो भी बच्चे अभी इस बैच से नहीं जुड़े हैं जुड़ सकते हैं। 4 तारीख तक आपको ये 50% डिस्काउंट पर प्रोवाइड किया जा रहा है। लाड लो, Commando Academy का APPLICATION डाउनलोड कर लेना है। क्लासरूम से डायरेक्ट क्लासें आपकी लाइव रहेगी। तो जो बच्चे यहां पर अकेडमी में ऑफलाइन पढ़ते हैं उनके बराबरी का आपको सारी चीजें मिलने वाली है। ठीक है, और कल तक हमारी ssc gd की जो सोल्ड पेपर की बुक है वो भी Flipkart पर लाइव हो जाएगी, और सामान्य ज्ञान की भी। ssc gd का पूरा का पूरा कॉम्बो आ रहा है। अग्रिम बैच से जो बच्चे तैयारी करेंगे उनको इसका बुक सॉल्यूशन भी मिल जाएगा। इसमें ssc gd 2023 में आए सारे पेपर है और ये सामान्य ज्ञान की बुक है। ये आप आज ही ले सकते हैं, आज शाम तक ये Flipkart पर लाइव हो जाएगी, उससे पहले ट्राई ना करें। ठीक है लाडलो, तो जो भी बच्चे एकेडमी में आना चाहते हैं ssc gd के, जिन्होंने जिनकी बिल्कुल भी तैयारी नहीं, वो एकेडमी भी आ सकते हैं, नीचे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। और जो बच्चे ऑनलाइन तैयारी करना चाहते हैं वो अग्रिम बैच से जुड़ जाइए। साथ ही Commando Academy के टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ जाइए। Commando Academy नाम से टेलीग्राम ग्रुप है। ठीक है, अग्रिम बैच से जुड़ने के लिए आपको Commando Academy का APPLICATION डाउनलोड करना है। और 4 तारीख से बैच शुरू होगा, पूरा का पूरा बैच लाइव रहेगा जो कि क्लासरूम से लाइव होगा लाडलो। और हर रोज रात 8 बजे मेरी ये क्लास आपको लाइव मिलेगी, जिसमें हम ssc gd का मॉक टेस्ट करते हुए आपको दिखाई देंगे। ठीक है, अब बात करते हैं कि इसकी नोटिफिकेशन कब आएगी। देखो लाडलो, नोटिफिकेशन की जो इसकी डेट आ रखी है आपने उसमें देख लिया होगा, नवंबर में।
ठीक है, कौन से महीने में? नवंबर। एसएससी का जो कैलेंडर आउट हो रहा है COMMANDO ACADEMY के टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा आपको, उसमें नवंबर में इसकी नोटिफिकेशन की डेट आ गई है। फॉर्म अप्लाई भी आपके नवंबर से जब इसकी नोटिफिकेशन आती है तभी फॉर्म अप्लाई शुरू होते हैं। नवंबर दिसंबर में आपके फॉर्म अप्लाई होंगे। साथ ही आपको बता दूं कि एज कहां से काउंट होगी, तो जिस डेट को इसकी नोटिफिकेशन आउट होगी उस डेट तक एज काउंट होगी, यानी जो बच्चा नवंबर में 18 साल का हो रहा है वो इसका फॉर्म भर पाएगा। समझ गए? यानी अगर आप नवंबर में 18 साल के हो रहे हो तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। एज में क्या छूट मिलेगी? बिल्कुल मिलेगी। कितने साल की मिलेगी ये तो मैं नहीं बता सकता, लेकिन एज में छूट पक्का मिलेगी। उसके पीछे बता दूं, जो पिछली वैकेंसी थी उसमें तीन साल की छूट दी गई थी, लास्ट में उसको मिशन मोड में ले लिया और जल्दी अगली वैकेंसी लॉन्च की गई है। तो सिंपल सी बात है कि सरकार इस समय युवाओं को खुश रखना पसंद करेगी, इलेक्शन का समय है और ssc gd की वैकेंसी हमेशा राजनीति से घिरी रहती है, तो इलेक्शन में सरकार आपको पता ही है अभी क्या क्या करने वाली है, तो आपको एज में छूट मिलने के पूरे पूरे चांसेस है। जो भी बच्चा जनरल से तेईस साल से ऊपर है वो भी ध्यान रखें, ठीक है। हाइट 170 सेंटीमीटर चाहिए लड़कों के लिए, लड़कियों के लिए एक सेंटीमीटर चाहिए। अगर आप जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस से, अगर आप एसटी कैटेगरी से हैं तो उसमें यह हाइट एक सेंटीमीटर चाहिए और लड़कियों के लिए एक सेंटीमीटर चाहिए, ठीक है, सिर्फ एसटी कैटेगरी के लिए। एजुकेशन टेंथ क्लास पास। एक खास बात बताता हूं आपको कि ssc gd ऐसी वैकेंसी है, अगर आपको ग्रीस लग रखा है, कुछ भी लग रखा है, आप कैसे भी जैसे तैसे करके टेंथ पास है तो आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। कोई परसेंटेज का मैटर यहां नहीं है। लाडलो ध्यान रखना, रनिंग इसमें होती है पांच किलोमीटर की। कितने किलोमीटर की? पांच किलोमीटर की चौबीस मिनट में लड़कों के लिए, सोलह सौ मीटर की आठ मिनट में लड़कियों के लिए, साढ़े आठ मिनट का समय होता लगा, ठीक है। ये इसका रनिंग क्राइटेरिया। कितने पदों पर यह भर्ती आएगी तो मैं आपको बता दूं, इस चक्कर में आप मत फंसना, अभी आप तैयारी में लग जाओ। ssc gd की भर्ती पिछली जो आई थी ना, वो जब भर्ती आई थी तब पच्चीस हजार पदों पर थी, और जब ये भर्ती कंप्लीट हुई तब ये पचास हजार पर चली गई थी, यानी बीच में इसमें पच्चीस हजार पद और बढ़ा दिए गए। समझ गए बात को? तो कहने का मतलब है कि भर्ती इस बार जितने भी पोस्ट पर आएगी, अंत आपको मान के चलना कि जैसे अभी पहले अनाउंसमेंट हुआ था कि एक लाख उनतीस हजार के आसपास पद खाली है, अब इतनी एक लाख उनतीस हजार पदों पर तो एक साथ भर्ती हो पाना पॉसिबल नहीं है, कभी ऐसा हुआ नहीं है इतनी बड़ी वैकेंसी है। लेकिन अगर आप आपने देखा होगा कई लोग बता रहे हैं आपको अस्सी हजार पदों पर यह भर्ती होगी, अगर ये अस्सी हजार पदों पर होती है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन पचास हजार से कम पदों पर तो नहीं होगी, आप ये मानकर चलना। दूसरी बात, आज से ही तैयारी शुरू कर देना, चार तारीख से आपका बैच शुरू हो रहा है, उसमें लग जाना। अब इधर उधर मुंह मत मारना। जो बच्चे एकेडमी आना चाहते हैं उनको बता दूं, ssc gd का गारंटेड बैच, फुल सिलेक्शन की गारंटी है उसमें। अगर आप उसमें आना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करके उसकी पूरी जानकारी ले सकते हैं। जो बच्चे अब तक तैयारी नहीं किए वो उसमें आ सकते हैं, जो बच्चे पहले तैयारी किए हैं वो ऑनलाइन भी हमारे साथ तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि एकेडमी आने से यह होता है कि आपको बहुत अच्छे से तैयार किया जाता है, पर्सनली एक एक बच्चे पर ध्यान देके। ऑनलाइन में ऐसा हो पाना थोड़ा पॉसिबल नहीं है, लेकिन जो बच्चे ऑनलाइन माध्यम से तैयारी करना चाहते हैं वो अग्रिम बैच से जुड़ सकते हैं और चार तारीख से वो बैच शुरू हो जाएगा। ठीक है, आपके पास में आज का और कल का समय है ज्वाइन करने के लिए। चार जब बैच एक बार लाइव हो गया उसके बाद में फायदा नहीं है आपको उसमें जुड़ने का, क्योंकि कुछ क्लासें फिर आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलेगी। ठीक है लाडलो, इसके अलावा और कोई अगर Medical से संबंधित एक आपका पॉइंट रहता है कि सर Medical, तो मैं आपको बता दूं Army Medical से आसान होता है इसका Medical. ठीक है, Army Medical की बजाय इसका Medical आसान होता है। तो जो बच्चे की छोटी मोटी कोई प्रॉब्लम भी है उसका भी आप देख लेना, ज्यादा प्रॉब्लम आपको नहीं होगी लाडलो। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।